नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, हिस्ट्री लेक्चर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरी library में कौन से कौन सी किताबें हैं। ये इसका पहला पार्ट होगा और इस पार्ट में हम बात करेंगे कि हिस्ट्री की मेरे पास कौन सी किताबें हैं। मैंने बहुत सारी किताबों के, हिस्ट्री की किताबों के रिव्यू किए हैं, लेकिन उसके बाद भी ऐसी बहुत सारी किताबें हैं जिनके मैंने रिव्यू नहीं किए हैं क्योंकि वो बहुत सारे विद्यार्थियों के लिए उपयोगी नहीं है। वो टीचर्स पढ़ सकते हैं या जो शोध कर रहे हैं विद्यार्थी वो पढ़ सकते हैं। तो मैं आपको क्रम से दिखाने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले एंशिएंट इंडिया की, फिर मिडियावल इंडिया की, फिर मॉडर्न इंडिया की और उसके बाद में वर्ल्ड हिस्ट्री की। उसके बाद में जो एक्स्ट्रा हिस्ट्री की किताबें हैं अलग से, वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले ये जो ऊपर वाली रैक है इसके अंदर मैंने रखी है एंशिएंट इंडिया की books, और इसमें मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो सबसे पहले मेरे पास वी डी महाजन और सौरभ चौबे की किताबें हैं, जो प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए खासतौर से जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाले एग्जाम हैं उनके लिए विद्यार्थी पढ़ते हैं। ये सौरभ चौबे की किताब है मेरे पास यहाँ पर एंशिएंट हिस्ट्री की, और इनके तो मैंने सबके रिव्यू भी किए हैं। इसके अलावा एक एल पी शर्मा की किताब है जो शॉर्ट में पढ़ने के लिए आपके लिए ठीक रहती है। तो ये तीनों किताबों के मैंने रिव्यू किए हैं। इसके अलावा जो बहुत ही पॉपुलर रहती है किताब, हम खासतौर से बात करें तो के सी श्रीवास्तव की ये किताब बहुत ज़्यादा विद्यार्थी इसको पढ़ते हैं और इसके बारे में इसका रिव्यू भी बहुत से लोगों ने देखा था। और के सी श्रीवास्तव की ही मैं बात करूं तो बीए के इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के लिए, बीए के लिए के सी श्रीवास्तव की ये जो बुक है वो दो पार्ट में आती है, तो इसके बारे में भी मैंने आपको बताया था। फिर एक जो बुक मैंने शायद इसका रिव्यू नहीं किया है, पी एल गौतम की किताब है ये, प्राचीन भारत के इतिहास के लिए। इसके अलावा जो किताबें हैं मेरे पास, जैसे सौरभ कुमार चौबे की प्राचीन भारत का इतिहास और संस्कृति, आप यदि आपने पहले रिव्यू नहीं देखे हैं तो इन books के आप रिव्यू भी देख सकते हैं, क्योंकि लगभग सभी किताबों के मैं रिव्यू कर चुका हूं। ये किताब देखिए, पहले बहुत अच्छी मानी जाती थी, आज भी अच्छी है यदि आप इजी तरीके से समझें, लेकिन इसके जो फैक्ट वगैरह हैं वो बहुत पुराने पड़ गए हैं क्योंकि बहुत सालों से ये अपडेट नहीं हुई है। ये किताब द्विजेंद्र नारायण झा और कृष्ण मोहन श्रीमाली, यानी झा एंड श्रीमाली जिसको हम बोलते हैं, वो किताब है ये। ये भारतीय कला और संस्कृति थर्ड एडिशन है, अभी तो इसका फोर्थ एडिशन भी आ गया है, पीला सा कवर आता है उसका। नितिन सिंघानिया की किताब है। खासतौर से upsc की तैयारी करने वाले विद्यार्थी इस किताब को आर्ट एंड कल्चर के लिए पढ़ते हैं। फिर यदि मैं बात करूं तो कुछ और किताबें हैं यहाँ पर, जैसे ये वैदिक काल है, प्रागैतिहासिक काल है, या हड़प्पा सभ्यता की बात है, इस प्रकार की एक पूरी सीरीज आती है इरफान हबीब की। तो इन किताबों के बारे में मैंने आपको बार आपको बताया भी था। मध्यकाल में भी ऐसे ही इरफान हबीब की किताबों की एक पूरी सीरीज आती है जो मेरे पास है। ये ए एल बाशम की अद्भुत भारत, और इंग्लिश में ये वंडर दैट वाज इंडिया नाम से आती है, इसका मैंने रिव्यू किया था, काफ़ी अच्छी बुक है ये। और इसके अलावा पूनम दलाल दहिया की ये किताब मैंने आपको इसके बारे में बताया था, ये इसका मैं रिव्यू करूंगा कभी। मैंने इसको मतलब जब मैं लाया था तो थोड़ी सी पढ़ी थी, इसके बाद में मैं इसको पूरा नहीं पढ़ पाया। ये डी डी कोशाम्बी की है एंशिएंट इंडिया पर किताब। खासतौर से मार्क्सवादी इतिहासकारों की बात करें तो उनका सबसे पहले नाम आता है। फिर ये जे एल मेहता और सरिता मेहता की है हिस्ट्री ऑफ एंशिएंट इंडिया, ये हिंदी में उपलब्ध नहीं है, सिर्फ इंग्लिश में आती है।
इसके बाद में बात करें एक और मार्क्सवादी इतिहासकार रोमिला थापर की, तो उनका भारत का इतिहास जो इंग्लिश में भी आती है, ये मेरे पास हिंदी में है। और ये देखिए अर्ली इंडिया, ये काफ़ी मोटी सी किताब है इनकी। तो शायद मैंने इनमें से एक दो किताब के रिव्यू नहीं किए होंगे, आप में से इनमें से किसी किताब का रिव्यू की ज़रूरत है तो मुझे आप बताना, मैं इनके बारे में आपको बताऊंगा। फिर इसके बाद में जैसे चक्रवर्ती वाली किताब है, ये हिंदी और इंग्लिश दो, दोनों में आती है, रणवीर चक्रवर्ती की। ये exploring early India by Ranveer Chakravarti और ये रणवीर चक्रवर्ती की भारतीय इतिहास हिंदी में। तो इन दोनों ही किताबों के बारे में शायद मैंने बताया था एक बार आपको, काफ़ी अंडरस्टैंडिंग के लेवल की मैं बात करूं तो बहुत अच्छी किताबें हैं ये दोनों। फिर ये देखिए इरफान हबीब वाली जो मैंने आपको बताई थी सिंधु सभ्यता की, और ये पूरी सीरीज आती है। और ये history of ancient India by Ajit Jha, अभी इसका हिंदी में भी नया एडिशन आ सक आ गया है, शायद वो ब्लू सा कवर आता है उसका, वो आ गई है। और मैंने कहा था कि आप जीएस के लिए इसको पढ़ सकते हैं। फिर भारत का राजनीतिक और सांस्कृतिक इतिहास, ये देखिए, ये भी 1526 से उन्नीस सौ सैंतालीस वाला पोर्शन है और ये भाग दूसरा है, तो इसको एंशिएंट में नहीं रखना चाहिए था मुझे, ये एंशिएंट का पार्ट नहीं है, इसको मैं यहाँ से हटा दूंगा, मैंने इसके साथ रख दिया था। ये इसका देखिए ये जो पार्ट है प्रारंभ से 1526 तक, इन दो पार्ट की मैंने इनको साथ रख दिया था, इसलिए ये एंशिएंट के अंदर रखी हुई है। फिर इसके बाद में देखिए एक बहुत ही मेरी फेवरेट किताबों में से एक है जेम इन द लोटस. ये इनकी अब्राहम एराली की पूरी एक सीरीज आती है और उनकी मिडियावल इंडिया की मिलाकर और टोटल पांच किताबें हैं। तो उन पांच में से ये एंशिएंट इंडिया से संबंधित है और ये काफ़ी अच्छी किताब है, लेकिन ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए मैं इसको पढ़ने की सलाह नहीं दूंगा। इसके अलावा भारत के प्रागतिया प्रागतिकालीन इतिहास के बारे में आप जानना चाहें तो वी के जैन की ये किताब है। और भारत का प्राचीन इतिहास, प्राचीन भारत एस के पांडे की ये किताब है। एस के पांडे की प्राचीन, मध्य और आधुनिक तीनों सीरीज आती हैं और प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत से विद्यार्थी इसको पढ़ते भी हैं, पीजीटी, टीजीटी वगैरह के लिए। ये अभी मैंने रिसेंटली रिव्यू किया था इसका, सोनाली बंसल और स्नेहिल त्रिपाठी की अच्छी किताब है हिस्ट्री ऑफ एंशिएंट इंडिया। फिर ये जो हमेशा से चलती आ रही है ओल्ड एनसीईआरटी, और ये ऑक्सफोर्ड की या इसकी जो एक ओरिएंट ब्लैक स्वान पब्लिकेशन की भी आती है, आर एस शर्मा की किताबें, लगभग सेम ही किताबें हैं तीनों की तीनों, और ये ओल्ड एनसीईआरटी है। तो प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित ये कुछ किताबें हैं। अब आप सोचेंगे कि कुछ एक दो किताबें जो मैं बहुत अच्छी बताता हूँ और वो मैंने यहाँ पर दिखाई नहीं, तो यहाँ पर क्या है कि ये रैक फुल हो गई थी एंशिएंट इंडिया की, तो इसमें मैंने कुछ किताबें यहाँ पर रख दी है। तो यहाँ मैं आपको इनको दिखाने की कोशिश करता हूँ। जो ज़्यादा दो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो तो यहीं पर रखी हैं क्योंकि मैं इनको ज़्यादा काम में लेता हूँ। उपिंदर सिंह की प्राचीन एवं पूर्व मध्यकालीन भारत का इतिहास, चाहे नेट जेआरएफ के विद्यार्थी हों चाहे हिस्ट्री ऑप्शनल के विद्यार्थी हों, सब इसको पढ़ते हैं। या फिर ये जो एमसीक्यू के लिए बेस्ट बुक मानी जाती है, नेट जेआरएफ की बात हो, असिस्टेंट प्रोफेसर की बात हो, पीजीटी की बात हो, पप्पू सिंह प्रजापत की प्राचीन भारत का इतिहास। फिर इसके बाद ये तो एनसीईआरटी रखी हुई है यहाँ पर एक, और ये आर्य और हड़प्पा संस्कृतियों का की भिन्नता के बारे में रामचरण शर्मा ने ये किताब लिखी थी और मैंने कुछ दिन पहले इसकी एक फ़ोटो भी पोस्ट की थी। और ये इरफान हबीब की जो सीरीज़ चलती है उसकी तो यहाँ वहाँ रखी रहती है क्योंकि बहुत सारी किताबें हैं इरफान हबीब की। तो ancient History की मैं बात करूँ तो लगभग यही किताबें हैं, कुछ एक दो किताबें और हो सकती हैं जो दूसरे जो रैक है उसके अंदर रखी हुई मिलेंगी आपको। फिर हम बात करते हैं मध्यकालीन भारत के इतिहास की। फिर इसके बाद में मध्यकालीन भारत के इतिहास की बात करें तो ये सबसे ऊपर रखी हुई है पप्पू सिंह प्रजापति की तराइन से पानीपत की किताब, और इसका जो सेकंड पार्ट है मुगलकालीन भारत वो अभी आने वाला है, एक दो दिन में लॉन्च हो गया है वो, और मैंने उसको ऑर्डर किया हुआ वो जल्दी आ जाएगा। फिर इसके बाद में जो सबसे बेहतरीन किताबों की मैं इस सीरीज़ में बात करता हूँ वो देखिए ये जो तीन किताबें आती हैं जे एल मेहता की, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री, काफ़ी अच्छी किताबें लगती हैं मुझे। या फिर इससे थोड़ी सी आप थोड़ा मैटर कम कह सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा पॉपुलर किताबें हैं, जैसे सतीश चंद्रा की ये दो पार्ट में आती है, सतीश चंद्रा की एक पार्ट में भी आती है, जैसे ये किताब है, इसका कवर हालाँकि आजकल चेंज हो गया होगा, लेकिन वह मैटर सेम ही है, जो पुरानी एनसीईआरटी चलती थी वही है ये किताब, कुछ इसमें डिफरेंस नहीं है। इसके अलावा जो दो और पॉपुलर, जैसे नेट जेआरएफ के विद्यार्थी बहुत ज़्यादा इनको पढ़ते हैं, हरीशचंद्र वर्मा के पार्ट वन और टू, इनमें थोड़ा सा इशू इनकी पेपर क्वालिटी का रहता है, इनकी प्रिंटिंग का रहता है, बाकी इनमें मैटर काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा मैं बात करूं तो देखिए जे एल मेहता और सरिता मेहता की इंग्लिश मीडियम में ये एक अकेली किताब भी आती है तीन पार्ट की बजाय। वो जो मैंने आपको तीन पार्ट दिखाए थे वो हिंदी में भी आते हैं, इंग्लिश में भी आते हैं। वो चाहे आप नेट जेआरएफ की बात करें, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर की बात करें, कोई भी एग्जाम हो, upsc में हिस्ट्री ऑप्शनल की बात करें, वो बहुत अच्छी किताबें हैं। ये किताब मैं आपको बताना चाहूँगा कि उन तीन पार्ट से थोड़ी सी अलग है और मैं यही राय देता हूँ कि इसकी बजाय आपको वो तीन पार्ट वाली बुक पढ़नी चाहिए। इसके अलावा जैसे ये जो वो पार्ट है मैं आपको बता रहा था इरफान हबीब वाले, ये देखिए एक से लेकर और ग्यारह तक के मेरे पास इसके वॉल्यूम है। और इतना समय विद्यार्थियों के पास तो बिल्कुल भी नहीं होता कि इन किताबों के साथ जाएं, या इस प्रकार की इससे भी एक खतरनाक सीरीज आती है जो सैयद अतहर अब्बास रिजवी की आती है, उसका एक ही पार्ट है मेरे पास। बहुत सारी काफ़ी महँगी आती हैं ये किताबें, हार्ड कवर में आती हैं, इनकी पेपर क्वालिटी भी अच्छी आती है और बहुत कठिन, मतलब पढ़ने में भी कठिन है और ये इनका दाम भी बहुत ज़्यादा है। यदि आप इसकी पूरी सीरीज़ करें तो आपको काफ़ी हज़ार रुपये खर्च करने पड़ेंगे। तो ये एक ही मैंने मंगवाई थी सिर्फ सैंपल के लिए कि भी ये कैसी है। एक ये मैंने ये रिव्यू किया नहीं और मैं सच बताऊं तो मैंने पढ़ी भी नहीं, जलालुद्दीन काठात और डॉक्टर रणजीत पुनिया की एक किताब थी भारतीय इतिहास 1526 से अठारह सौ सत्तावन तक का, कैसी है मुझे नहीं पता क्योंकि कई बार ऐसी किताबें आ जाती हैं कि जिनको मैं फिर पढ़ नहीं पाता, दूसरी किताबें आ जाती हैं। ये जो जे एल मेहता वाली थी उसकी इंग्लिश मीडियम में आती हैं, जो अभी मैंने आपको तीन पार्ट दिखाया। ये teach yourself history short में अच्छी किताबें आती हैं, मैंने एक बुक का रिव्यू करके बहुत शुरू में बताया था चैनल में। फिर मध्यकालीन भारत में सामान्य तौर पर जो विद्यार्थी पढ़ते हैं वो तीन किताबें मैं आपको दिखाऊं जो काफ़ी अच्छी किताबें हैं। एल पी शर्मा की बहुत अच्छी किताब है पीजीटी लेवल के लिए, या एस के पांडे की, दोनों ही मैं रिकमेंड करता हूं। सौरभ चौबे भी फैक्ट के लिए पीजीटी टीजीटी के लिए काफ़ी अच्छी किताब है। तो इन तीनों किताबों को बहुत ज़्यादा विद्यार्थी पढ़ते हैं। या फिर ये देखिए, ये तो मैंने दिखाया था जो ओल्ड एनसीईआरटी है या सतीश चंद्रा की जो सिंगल वॉल्यूम आती है वो एक ही बात है। फिर इसके बाद में ये देखिए सुजाता मेनन की a history of medieval India, प्रथम दृष्टिया मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी ये किताब, लेकिन मैं किसी कारणवश इसको पूरा नहीं पढ़ पाया, क्योंकि किताब के ऊपर किताब आती है, फिर कई कई किताबें रह जाती हैं। डॉक्टर वी डी महाजन मध्यकालीन भारत के लिए प्राचीन की तुलना में मुझे इनकी मध्यकालीन अच्छी लगती है और ये एल पी शर्मा और एस के पांडे के लेवल की किताब है, कहीं भी उनसे कम नहीं है। इसके बाद में देखिए बी एल गुप्ता और डॉक्टर पेमाराम की मध्यकालीन भारत का इतिहास आसान शब्दों में काफ़ी अच्छी किताब है। इम्तियाज़ अहमद की मध्यकालीन भारत एक सर्वेक्षण ठीक किताब है, लेकिन इससे अच्छी किताबें हैं और इन सब के बारे में मैंने आपको बताया है। ये जो मैंने आपको दिखाई थी अभी सतीश चंद्रा के जो दो पार्ट आते हैं उसमें से एक पार्ट मेरे पास इंग्लिश में भी रखा हुआ है और ये काफ़ी सरल भाषा में और इंटरेस्टिंग तरीके से लिखी हुई किताबों में है, आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव की मुगलकालीन भारत। इसके अलावा मैंने एक और ऐसी किताब का रिव्यू किया था अभिषेक चतुर्वेदी, वो मतलब बहुत ज़्यादा कह सकते हैं आप लफाजीयुक्त शब्दों का इस्तेमाल करते हुए, शायरी का इस्तेमाल करते हुए थोड़ी रोचक लिखी हुई थी, वो मैंने किसी विद्यार्थी को दे दी वो किताबें। बहुत सारी किताबें ऐसी भी हैं जो मैं किसी को दे देता हूँ, फिर उसके बाद में मेरे पास वो आ नहीं पाती। अब इसके बाद में मैं आपको आधुनिक भारत की किताबें दिखाऊं तो आधुनिक भारत के इतिहास में मोस्ट पॉपुलर किताबों की बात करूं तो सबसे ऊपर ही में रखी हुई मैंने चार किताबें। ये देखिए, आधुनिक भारत का इतिहास बाय स्पेक्ट्रम पब्लिकेशन की राजीव अहिर वाली, बहुत सभी पढ़ते हैं इसको यूपीएससी में खासतौर से। ये प्लासी टू पार्टीशन ऑप्शनल की बात हो या जेआरएफ की बात हो, सब लोग इसको पढ़ने लगे हैं, लेकिन ये अकेली कभी पर्याप्त नहीं होती। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट किताबें हैं, जैसे आजकल डीप तैयारी के लिए, नेट जेआरएफ के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए बहुत से विद्यार्थी पढ़ते हैं। अरविंद भास्कर की ये दो पार्ट में किताबें आती हैं, काफ़ी अच्छी किताबें हैं और फैक्ट के मामले में इनसे ऊपर कोई किताब है नहीं। अब इसके अलावा आधुनिक भारत के इतिहास की अच्छी किताबों की बात करूँ, जैसे सोनाली बंसल की, स्नेहिल त्रिपाठी की मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया, मैंने इनकी एंशिएंट की भी बुक आपको दिखाई थी, बहुत अच्छी किताब है। और एक पी एल गौतम की मैंने आपको दिखाई थी, काफ़ी अच्छी किताब है। इसके अलावा जो मैं किताबों की बात करूं, कुछ स्पेशल किताबें हैं, जैसे एक बिपिन चंद्रा की आपको यहाँ मिल जाएगी, कहीं आ जाएगी सामने, भारत का स्वतंत्रता संघर्ष बाय बिपिन चंद्रा। भारत की आज़ादी के आंदोलन को आसान शब्दों में समझने के लिए बहुत अच्छी किताब है, लेकिन काफ़ी बड़ी है ये, छोटे हिस्से के लिए बड़ी किताब है। फिर ये देखिए, बहुत सारे विद्यार्थी इसको पढ़ते रहे हैं, आजकल थोड़ा कम पढ़ रहे हैं इसको, रामलखन शुक्ल की किताब, क्योंकि फैक्ट वाइज इसमें उतने डाटा नहीं है, लेकिन समझने के लिए ये ठीक है किताब। इसके अलावा आधुनिक भारत के इतिहास में मैं बात करूं किताबों की, तो एस के पांडे की है, और ये देखिए एस के पांडे की किताब है, आधुनिक भारत में काफ़ी पढ़ते हैं, लेकिन इसके बजाय मैं परीक्षा वाणी ज़्यादा अच्छी मानता हूँ। तो परीक्षा वाणी अभी मुझे दिखाई नहीं दे रही, शायद यहीं कहीं होगी। इसके अलावा ये देखिए बिपिन चंद्रा की जो किताब आती है, यहाँ ये बिपिन चंद्रा की देखिए ये, और यही ओल्ड एनसीईआरटी लगभग सेम ही बात है ये। और इसके अलावा काफ़ी विद्यार्थी बी एल ग्रोवर और अलका, अलका मेहता की ये किताब भी पढ़ते हैं आधुनिक भारत के इतिहास में, जो कि आप गवर्नर जनरल वगैरह पढ़ने के लिए काफ़ी अच्छा मैटर इसके अंदर है। फिर इसके अलावा मॉडर्न इंडिया, ये देखिए पूनम दलाल दहिया की आई है, अभी पिछले साल ही आई थी ये, और ये भी सुजाता मेनन और ये वाली जो किताब है मैंने साथ ही मंगवाई थी और इसको मैं रिव्यू करने वाला था, लेकिन फिर मैं इसको पूरी तरह से देख नहीं पाया। और ये अनुज गर्ग जो यूट्यूब पर काफ़ी पॉपुलर हैं, आजकल अनअकैडमी में पढ़ाते हैं, उनकी एक किताब आई थी, अच्छी किताब है। लेकिन वैसे आप ये सोचते हैं कि सर आज आप सारी अच्छी बता रहे हैं, रिव्यू के पर्पज से या एग्जाम के लिए, जैसे नेट जेआरएफ के लिए कौन सी किताबें इंपॉर्टेंट हैं, पीजीटी के लिए कौन सी किताबें इंपॉर्टेंट हैं, यूपीएससी के लिए कौन सी किताबें इंपॉर्टेंट हैं, वो मैं अलग-अलग वीडियो बना चुका हूं और इनमें से बहुत सी किताबों के आपको रिव्यू भी मिल जाएंगे। फिर इसके अलावा देखिए debating modern Indian history Saurabh Kumar Rai की ये किताब मैंने बताया था यूपीएससी के लिए, खासतौर से सभी प्रकार की जो थॉट्स हैं वो आपको समझने के लिए किताब इंपॉर्टेंट हो सकती है, लेकिन ये हिंदी में नहीं आती। फिर इसके अलावा कुछ किताबें हैं, जैसे फैक्ट के लिए बात करें तो एस के गुप्ता की किताब मैंने इसका रिव्यू किया था, और कृष्णचंद्र माथुर और नारायण माली की एक किताब है, आसान शब्दों में काफ़ी अच्छी है। और ऐसी एक किताब जो बहुत अच्छी है, पहले काफ़ी लोग पढ़ते थे ब्रजकिशोर शर्मा की, आजकल मिलती नहीं है किताबें। बहुत सारे विद्यार्थियों ने मुझसे पूछा भी था कि इसका कोई लिंक बताओ, लेकिन अभी ये मुझे मिल नहीं रही किताब। मैंने भी कई जगह कोशिश की थी, शायद इसका आउट ऑफ प्रिंट हो गया है और अभी इसकी छपाई भी नहीं चल रही है, लेकिन ये अच्छी किताब थी, किसी टाइम में बहुत इंपॉर्टेंट किताब ये मानी जाती थी। ये हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया, ये एडवांस लेवल की किताबें हैं, ये विद्यार्थी तो कभी भी इसको नहीं पढ़ सकते। जैसे ये बात करूं तो 1707 से 1813 सिर्फ इतने ही वर्षों के लिए, और ये बहुत बड़ी किताब है, लेकिन इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें छिपी हुई हैं जो कि मैं कहूँगा कि शिक्षकों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। आधुनिक भारत के इतिहास की और बातें करें तो एल पी शर्मा की ये जो किताब है ज़्यादा अच्छी नहीं है, बहुत ज़्यादा इसमें गलतियां हैं। हालांकि इनकी मध्यकालीन की बहुत अच्छी आती है, प्राचीन की ठीक ठाक आती है, लेकिन आधुनिक इनकी अच्छी नहीं लगी मुझे। ये देखिए भारत में उपनिवेशवाद और राष्ट्रवाद, डॉक्टर सत्या एम राय, बहुत अच्छी किताब है। लेकिन फिर भी हम बात करें आ, सिर्फ इस पोर्शन के लिए आप खासतौर से पीजीटी वगैरह के लिए इस प्रकार की किताबें नहीं पढ़ सकते। ये देखिए भारत में स्वतंत्रता स्वाधीनता संघर्ष, जेपी मिश्र की ये किताब। आसान शब्दों में मैं बात करूं, मैंने आपको इसका रिव्यू में बताया था कि जिसका हिस्ट्री ऑप्शनल वगैरह हो वो इस टाइप की किताबें पढ़ सकते हैं, बहुत ईजी है। या जैसे बीए के विद्यार्थी हैं जिनके पास टाइम है वो ऐसी किताबें पढ़ सकते हैं, काफ़ी आपके काम आएंगी, बहुत ईजी किताबें हैं। फिर ये देखिए कुछ एडवांस लेवल की किताबें हैं जो कि बिल्कुल भी किसी भी तरीके से विद्यार्थियों के लिए नहीं लिखी गई हैं, जैसे वॉल्यूम वन, टू और थ्री, फोर इसका मुझे कहीं मिला नहीं। और ये ताराचंद के भारतीय आधुनिक भारत के इतिहास के वॉल्यूम हैं और काफ़ी बड़े-बड़े हैं। ये मेरे लिए कभी-कभी कुछ बातें ढूंढने के लिए, या कई बार बहुत से राइटर, जैसे मैं उनकी बातें बताता नहीं, लेकिन कई बार राइटर हैं वो मुझे टास्क देते हैं कि ये कोई एक पोर्शन है और इसमें आप इंपॉर्टेंट बातें हमें छांट के दीजिए। डेफिनेटली कई बार मैं उसके लिए चार्ज करता हूँ, कई बार नहीं करता हूँ, और इसीलिए मुझे कई बार समय लग जाता है। तो उस टाइप समय मुझे इस टाइप की किताबें काफ़ी काम आ जाती हैं। फिर इसके बाद में एक दो किताबें और है यहाँ पर।
भारत का संवैधानिक इतिहास है 1773 से 1950, जो भी एक्ट्स वगैरह हैं इस दौरान के वो सारे इसके अंदर शामिल हैं माणिकलाल गुप्त की। और ये लक्ष्मी सुब्रमण्यन की भारत का इतिहास 1707 से अठारह सौ सत्तावन तक, अठारह सौ सत्तावन तक के पार्ट के लिए एक अच्छी किताब है। लेकिन जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाला एग्जाम है उसके लिए मैं इसको रिकमेंड नहीं करता, लेकिन वैसे यूपीएससी के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी किताब है। इसके अलावा देखिए आधुनिक भारत के इतिहास में जैसे जो दो मेरी फेवरेट किताबें भी हैं, यहाँ मैंने नहीं रखी थी, जगह नहीं थी, वो यहाँ पर रखी हुई है। बौद्धिक प्रकाशन, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाले एग्जाम के लिए शॉर्ट एंड स्वीट सबसे अच्छी किताब ये आती है बौद्धिक प्रकाशन की। और ये सुमित सरकार अठारह से उन्नीस सौ सैंतालीस बहुत अच्छी किताब है। मेरी आप कहें कि one of the favourites book में से ये दोनों ही शामिल हैं। ये इसलिए शामिल है, ये देखिए इसकी तुलना सुमित सरकार से कभी भी नहीं हो सकती, ये गाइड है, जबकि सुमित सरकार की ये तो जेम है अपने आप में। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि प्रतियोगी परीक्षाओं के जो एमसीक्यू वाला एग्जाम है उसके लिए ये हमेशा काम आती है बौद्धिक प्रकाशन की। और सुमित सरकार की किताब ऐसी है, यदि आपके पास टाइम हो तो कोई भी एग्जाम हो मॉडर्न हिस्ट्री के लिए आप इसको जरूर पढ़ें, काफ़ी अच्छी किताब है। दो बेहतरीन किताबों की मैं बात करूं तो मुझे सुमित सरकार और शेखर बंदोपाध्याय की किताब बहुत अच्छी लगती है। शेखर बंदोपाध्याय थोड़ी सी टफ लैंग्वेज में आती है, ये थोड़ी सी ईजी लैंग्वेज में आती है और बहुत ही इंटरेस्टिंग किताब है। तो ये बात हो गई आधुनिक भारत के इतिहास की। इसके अलावा भी मैं आपको बहुत सारी किताबें दिखाऊंगा इन तीनों कालखंडों से संबंधित, लेकिन अभी पहले मैं आपको सॉरी विश्व इतिहास की कुछ किताबें दिखा देता हूं। अब बात करते हैं विश्व इतिहास, वर्ल्ड हिस्ट्री की किताबों के बारे में। जैसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाले एग्जाम की बात करें तो जैसे अरविंद भास्कर की किताब सबसे ज़्यादा पढ़ी जाती है, या फिर इसमें थोड़ा सा आपको डिटेल में पढ़ना है, ईजी लैंग्वेज में पढ़ना है तो जैन एंड माथुर का कभी कोई विकल्प आया नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट किताब है और सालों से हम बात करें तो यूपीएससी के विद्यार्थी तो इसको पढ़ते ही रहे हैं। फिर इसके बाद में कई बार ऑप्शनल के विद्यार्थी इस प्रकार की किताबें भी पढ़ते हैं, एम एल मुखर्जी की, इसका मैं रिव्यू नहीं कर पाया, शॉर्ट में लिखी हुई ये किताब है ये। या फिर इस प्रकार की ये किताबें a short history of the world H G Wells की किताबें, हालांकि ये प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। अब हम बात करें प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट बातों किताबों की बात, तो ये देखिए हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए कई विद्यार्थी जो बीसवीं सदी का काल है, जो विश्व युद्धों वाली दुनिया है या उसके बाद में शीत युद्ध का दौर है, उस दौर के लिए नॉर्मल लोगों की किताबें पढ़ते हैं। ये हिंदी और इंग्लिश मीडियम में काफ़ी डिटेल में है, ये तभी पढ़ी जा सकती हैं जब आपके पास बहुत ज़्यादा समय हो, नहीं तो आप इन किताबों के साथ नहीं जा सकते, बहुत बड़ी किताबें हैं ये। फिर इसके अलावा आजकल कुछ नए प्रयोग चल रहे हैं, जैसे ये बर्न्स की, राल्फ की ये जो किताबें हैं, कई सारे राइटर हैं इनके। ये मेरे पास इनका वॉल्यूम सी और बी है, इनमें से एक वॉल्यूम आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बताया था कि जिसका इंग्लिश मीडियम है, हिस्ट्री ऑप्शनल है, टाइम है तो वो पढ़ सकता है। काफ़ी अलग तरीके की किताबें हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन बड़े बड़े पार्ट हैं इनके, वॉल्यूम काफ़ी बड़े बड़े आते हैं। इन्हीं कुछ एक दो सालों में कि भारत में थोड़ी थोड़ी बिकने लगी हैं किताबें ये। फिर उसके बाद में देखिए कुछ और किताबें हैं मेरे पास। ये जो जैन एल माथुर की किताब है उसी से मतलब थोड़ा बहुत इधर उधर करके और इन्होंने बनाई थी राजस्थान में जो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम था उसी के लिए। फिर ये जो किताबें देखिए, एक तो महेश कुमार बर्नवाल की आती है, एनसीईआरटी का सार छः से बारह तक, फैक्ट वगैरह पढ़ने के लिए। या फिर देखिए एक यूपीएससी के लिए हम बात करें तो ये अखिल मूर्ति की दृष्टि आईएएस की ओर से किताबें आती हैं। थोड़ी शॉर्ट में है, जैन माथुर वगैरह काफ़ी बड़ी हो जाती हैं तो कई सारे विद्यार्थी इसको पढ़ते हैं। अब इसके बाद में बात करें तो मैंने बताया था एक बहुत ही मुझे काफ़ी बेहतर लगी थी किताब प्रमोद कुमार की आधुनिक विश्व का नहीं, आधुनिक यूरोप का इतिहास। ये दो पार्ट में आती है, इसका दूसरा पार्ट कहीं भी मिल नहीं रहा प्रिंट में, इसकी सिर्फ ई बुक अवेलेबल है और ये काफ़ी अच्छी किताब थी, इसका मैंने रिव्यू भी किया था। जैसा कि मैंने बताया रिव्यू बहुत सारी books के आपको मिल जाएंगे। रिव्यू कई किताबों का मैं नहीं भी कर पाया हूँ, जैसे ये एंशिएंट एंड मिडियावल वर्ल्ड के लिए, इसका मैंने रिव्यू इसलिए नहीं किया, ये जो एमए वगैरह के लिए कहीं पर काम आ सकती है। बाकी हम बात करें खासतौर से प्रतियोगी परीक्षाओं की, तो उसके अंदर आप देखते हैं कि बहुत सारा पोर्शन है। जैसे यूपीएससी की बात करें तो साफ साफ तौर से मॉडर्न हिस्ट्री दे रखी है, मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री, एंशिएंट है नहीं। राजस्थान में पीजीटी वगैरह की बात करें या आ, उसमें आपको जो प्राचीन सभ्यताएं हैं उसके बारे में थोड़ा बहुत मिल जाता है तो, लेकिन बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं होती प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। क्यों? क्योंकि उसमें बहुत कम पोर्शन आता है और या फिर आता ही नहीं है, तो इसलिए मैंने इसका रिव्यू नहीं किया और मैंने इसको पूरी पढ़ी भी नहीं है अभी। इसके बाद में बात करें रेड्डी की ये किताब, इसका मुझे याद नहीं कृष्णा रेड्डी की किताब का मैंने रिव्यू किया था या नहीं किया था, और ख़ासतौर से यूपीएससी में कुछ विद्यार्थी इसको कई बार पढ़ते हैं। विश्व की प्राचीन सभ्यताओं की बात करें तो एस एल नागौरी की और श्रीराम गोयल की दो किताबें आती हैं, और इजी लैंग्वेज में समझने के लिए श्रीराम गोयल की किताब काफ़ी बेहतर रहती है। एस एल नागौरी थोड़ी सी बिल्कुल ही कम दे रखी है, उतना तो आपको सामान्य किताबों में भी मिल जाता है। इसके बाद में मैं बात करूं, ये देखिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए आती है, एमसीक्यू के लिए दो किताबें आती हैं, एक तो अरविंद भास्कर की आती है, काफ़ी विद्यार्थी इसको पढ़ते हैं, और नए टाइप के क्वेश्चन इसमें आपको मिलेंगे, जो पहले के एग्जाम के क्वेश्चन हैं वो ज़्यादातर इसके अंदर मिल जाएंगे। कुछ नए क्वेश्चन आप ट्राई करना चाहें तो ये डॉक्टर हुकुमचंद जैन की किताब आती है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए। या फिर देखिए कुमार नलिन की, इसका शायद अब नया एडिशन आ गया है विश्व इतिहास, और ये ये कंसाइज हिस्ट्री है, ये आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बिल्कुल भी नहीं है। सामान्य तौर पर कोई वर्ल्ड हिस्ट्री के बारे में जानना चाहे तो एक concise history of modern Europe, ये डेविड एस मेसन की किताब है, ये मेरे पास काफ़ी पहले से रखी हुई थी। अब बात करें कुछ और इंपॉर्टेंट किताबों की, तो देखिए रंजन चक्रवर्ती की किताब, मैंने आपको कहा था कि लाल बहादुर वर्मा के साथ आप रंजन चक्रवर्ती की किताब पढ़ते हैं तो काफ़ी बढ़िया रहती है हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए। ये किताबें गिर रही हैं, शायद उसकी साउंड आ रही होगी पीछे। देखिए आधुनिक विश्व का इतिहास एक रूपरेखा, रंजन चक्रवर्ती की, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मेरे पास है। कई बार विद्यार्थियों को ये लगता है कि मैं किताबें, कोई मेरे को किताब सप्लाई करता है और मैं रिव्यू करता हूँ और वापस दे देता हूँ, ऐसी बात नहीं है। 99% किताबें मेरे पास ही रहती हैं। ऐसा ज़रूर है कि कई विद्यार्थी जो मेरे आसपास के हैं, मेरे रिलेटिव में है कोई, उनको मैं कई बार किताबें दे देता हूँ। फिर ये देखिए लाल बहादुर वर्मा यूरोप का इतिहास आसान भाषा में, बहुत अच्छी किताबें हैं ये दोनों, पार्ट वन और पार्ट टू। फिर इसके बाद में विश्व इतिहास में बात करें तो देखिए ये किताब भी ठीक आती है, डॉक्टर कृष्णचंद्र माथुर और डॉक्टर नारायण माली की। इसका तो मैंने रिव्यू किया भी था, थोड़ा सा आप मैटर उससे कम मान सकते हैं जो कि जैनन माथुर की बड़ी वाली किताब आती है। फिर ये देखिए के एल खुराना की वर्ल्ड हिस्ट्री, इसका मैंने रिव्यू नहीं किया है, एक दो विद्यार्थियों ने कहा था लेकिन फिर मैं भूल गया इसके बारे में। फिर देखिए Early social formation Amar Farooqui की बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, लेकिन ये जटिल किताबें हैं और जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसके लिए स्टूडेंट को इन इन जैसी किताबों को पढ़ना मुश्किल है। ऐसी ही एक अरविंद सिन्हा की किताब आती है, वो भी आपको मैं दिखाऊंगा अभी, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है मेरे पास वो। और फिर इसके बाद में देखिए अर्जुन देव की शॉर्ट में, पहले शायद एनसीईआरटी में चलती थी, उसी का थोड़ा सा रिफाइंड वर्जन है ये, ओरिएंट ब्लैक स्वान की ओर से आती है। ये सामान्य तौर पर वही पढ़ते हैं, जैसे आप जीएस की बात करें तो कभी कभार इक्का दुक्का क्वेश्चन आता है तो उसके लिए स्टूडेंट इसको पढ़ लेते हैं। फिर ये देखिए decode history, world history and post independence, ये खासतौर से यूपीएससी के लिए लिखी गई है। वर्ल्ड हिस्ट्री और पोस्ट इंडिपेंडेंस का जो जीएस का पोर्शन है उसके लिए एक शॉर्ट में ये किताब लिखी गई है, मुदित जैन और अमृता जैन की ये किताब है। इसका भी शायद मैंने रिव्यू नहीं किया है। आधुनिक विश्व इतिहास एक सर्वेक्षण, एच डी सिंह और चित्रा राव की राज पेनोरमा की ओर से आने वाली एक गाइड है। और गाइड्स की बात करें तो काफ़ी अच्छी किताब है। यदि आपका मॉडर्न हिस्ट्री किसी के अंदर आता है, किसी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाला एग्जाम के अंदर, तो आप उसके लिए पढ़ सकते हैं। ये इंग्लैंड का इतिहास है एलपी शर्मा की, ये किताब का मैंने रिव्यू अभी तक नहीं किया है, क्योंकि इंग्लैंड का इतिहास, क्योंकि खासतौर से विद्यार्थी वो देखते हैं जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, तो कई बार मैं ऐसी किताबों के रिव्यू नहीं करता जिसका रिव्यू कोई देखेगा ही नहीं। अब मैं बुक का रिव्यू करता हूँ वर्ल्ड हिस्ट्री, तो आप में से कई देखेंगे कि वर्ल्ड हिस्ट्री की कोई अच्छी किताब हो सकता है हमने बता रहे हों, लेकिन मैं रिव्यू करूँ इंग्लैंड का इतिहास, ऑस्ट्रेलिया का इतिहास, तो आप क्यों देखेंगे उस वीडियो को, इसलिए मैं कई बार करता नहीं। वो जो मैंने अमर फारूकी वाली आपको किताब बताई थी उसका ये हिंदी वर्जन है। और इस प्रकार की किताबें, ये किताबें तो बहुत अच्छी हैं लेकिन आप स्टूडेंट के लिए नहीं है। जैसे कि एक ये है, इसका इंग्लिश वर्जन भी शायद यहीं कहीं रखा होगा, अरविंद सिन्हा की है संक्रांतिकालीन यूरोप, लेकिन बहुत टफ किताब है, इसमें बातें तो बहुत ज़रूरी हैं लेकिन टफ है किताब। विश्व इतिहास का सर्वेक्षण, ये देखिए दीनानाथ वर्मा और शिव कुमार सिंह की किताब। आप चाहे किसी भी एग्जाम की बात करें, थोड़ा-थोड़ा आपको पढ़ना है, मतलब हर चीज़ को इन्होंने छुआ है, इसके अंदर फैक्ट भी है और इसके अंदर कॉन्सेप्ट की भी बात है, तो थोड़ा-थोड़ा आपको हर चीज़ का आइडिया हो जाता है। यदि आपके पास कभी भी कम समय हो तो मैंने एक बार बताया भी था कि आप ये जो दीनानाथ वर्मा वाली किताब है, इस प्रकार की किताबें पढ़ सकते हैं। फिर उसके बाद में एक विश्व का इतिहास, ये देखिए विश्व इतिहास की भूमिका, आर एस शर्मा की ये किताब काफ़ी इजी लैंग्वेज में बहुत बढ़िया है, लेकिन किन एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है इसके लिए आप इसका रिव्यू देख सकते हैं। और ये पार्थसारथी गुप्ता की है, हिंदी माध्यम कार्यान्वयन निदेशालय दिल्ली विश्वविद्यालय की ओर से आती है, आधुनिक पश्चिम का उदय। ये आपके कॉलेज में कई बार टॉपिक्स होते हैं इसके, तो उसके लिए आप पढ़ सकते हैं, अच्छी किताब है। अब इस आपको आप यूरोप का इतिहास कह दो कि आधुनिक पश्चिम का उदय कह दो, एक ही बात है, ये टॉपिक तो इनके अंदर वही मिलते हैं। तो ये बात होगी वर्ल्ड हिस्ट्री की किताबों की। अब इसके अलावा हिस्ट्री की मेरे पास कौन सी किताबें हैं, बहुत सारी किताबें हैं और जो काफ़ी डेप्थ नॉलेज के लिए हैं, जैसे अकबर के लिए पर्टिकुलर किताब हमको चाहिए और किसी और रूलर के लिए हमें एक पर्टिकुलर किताब चाहिए, या फिर जैसे आपको एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए जो किताबें चाहिए, ऑब्जेक्टिव टाइप जो किताबें आती हैं, वो भी बहुत सारी किताबें हैं। अभी मैं वो भी आपको दिखाता हूं, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मेरी कोशिश है कि जो हिस्ट्री से रिलेटेड books हैं वो मैं सारी आपको दिखा दूं। काफ़ी सारे विद्यार्थी कह रहे थे कि आप कौन सी किताबें रखते हैं, हमें थोड़ा सा दिखाइए।
अब कुछ और किताबें हैं, थोड़ी सी एडवांस लेवल की हैं और किसी भी लिहाज से स्टूडेंट्स के लिए वो किताबें नहीं कही जा सकती। जैसे यहाँ पर मेरे पास है गजानन गजानन माधव मुक्ति बोध की एक किताब है, भारतीय इतिहास और संस्कृति। शायद आपने एक कवि के रूप में इनका नाम सुना होगा। और ये किताब है, और अलग टाइप की किताब है, हटकर किताब है। और ये देखिए विलियम डेलरिम्पल की किताबें हैं, जैसे मेरे पास एक तो ये है आखिरी मुगल, द लास्ट मुगल नाम से आती है, ये इसका हिंदी अनुवाद है। इसके अलावा मेरे पास विलियम डेलरिम्पल की एक और है द एनआर की, जो अभी रिसेंटली आई थी, वो किताबें मेरे पास है। विलियम डेलरिम्पल हो गए या फिर रामचंद्र गुहा हो गए, इस प्रकार के जो books हैं हिस्टोरियंस की वो मैं काफ़ी पढ़ता हूँ। उपिंदर सिंह की देखिए ये दिल्ली का प्राचीन इतिहास, ये किताब है खासतौर से दिल्ली को लेकर। ये देखिए कृष्ण मोहन श्रीमाली, जो झायन श्रीमाली आप पढ़ते हैं उनमें से कृष्ण मोहन श्रीमाली की ये किताब देखिए, प्राचीन धर्म भारतीय धर्मों का इतिहास है। ये रिलीजन से रिलेटेड किताब है और बहुत इंपॉर्टेंट किताब लगी मुझे ये। और फिर इसके बाद में रामचंद्र गुहा की किताबों की बात करें तो देखिए गांधी, ये मैंने आपको बताई ही थी। इसके अलावा रामचंद्र गुहा की किताबों की मैं बात करूं तो तीन चार किताबें यहाँ पर और रखी हुई हैं मेरे पास, जैसे भारत गांधी के बाद और गांधी भारत से पहले, ये जो दक्षिण अफ्रीका में जन्म से लेकर दक्षिण अफ्रीका में 1915 तक जो रहे उसके बारे में इस किताब में है। ये गांधी की मृत्यु के बाद की किताबें हैं। और एक जो गांधी के 1915 से लेकर और उनकी मृत्यु तक की जो किताब आती है वो इंग्लिश में आती है और उसको उन्होंने हिंदी में दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। तो उसका पहला पार्ट तो हिंदी में आ गया था जिसका मैंने रिव्यू भी किया था, और इस किताब में ये जो पूरी किताब है इसमें से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उसका मैंने वीडियो भी बनाए थे। दो वीडियो में 200 क्वेश्चन शामिल किए थे जो कि आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित है। इसके अलावा रामचंद्र गुहा की देखिए मेकर्स ऑफ मॉडर्न इंडिया, जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं उनके बारे में काफ़ी रिसर्च के बाद उनकी किताब लिखी हुई है। इंपॉर्टेंट, मुझे हमेशा इनकी किताबें पसंद आती हैं। ये देखिए हिस्ट्री से रिलेटेड आप इनको नहीं मान सकते, वैसे महात्मा बुद्ध पर है किताब और महात्मा बुद्ध पर सबसे इंपॉर्टेंट किताबों में से एक है, मुझे काफ़ी बेहतर लगती है। ये तिक न्यात हन, अजीब सा नाम आपको लगेगा, पास से आपको देख सकते हैं। जय जय चरण पड़े गौतम के। महात्मा बुद्ध, जैसे आपने देखा भी होगा कि महात्मा बुद्ध की मूर्ति भी मेरे पास यहाँ रखी रहती है, बहुत सारी किताबें भी अभी मैं और दिखाऊंगा कि महात्मा बुद्ध मेरे भारत के इतिहास में सबसे फेवरेट कैरेक्टर हैं। फिर देखिए अशोक कुमार पांडे की आधुनिक राजनीति के परिप्रेक्ष्य में देखें तो कभी उस राजनीति के समर्थन में कुछ किताबें आती हैं, कभी उसके उलट कुछ किताबें आती हैं। तो उस तरह की किताबों के लिए जैसे कश्मीर नामा रिसर्च के मामले में सबसे बेहतर किताब है कश्मीर पर आप पढ़ना चाहें। अभी सावरकर पर उनकी किताब आई है काला पानी, सावरकर काला पानी और उसके बाद ये भी अभी मैं इसको पढ़ नहीं पाया हूँ। जिस जिन किताबों को मैंने नहीं पढ़ा है उसका मैं रिव्यू बिल्कुल भी नहीं करता, कहीं पढ़ी हुई का भी नहीं करता। फिर देखिए ये will Durant की किताब है द केस ऑफ इंडिया, और मेरे हिसाब से विद्यार्थियों के लिए तो इन किताबों का कोई औचित्य नहीं है। ये यूरोपियन ट्रांजिशन, जो संक्रांतिकालीन यूरोप, अभी मैंने आपको अरविंद सिन्हा की किताब दिखाई थी वर्ल्ड हिस्ट्री में, वो किताब है। ये देखिए the age of wrath, Abraham Erelli की मैंने आपको बताया चार पांच जो किताबें आती हैं बहुत ज़रूरी किताबें हैं वो, मतलब इतिहास को समझने के लिए। हालांकि कुछ लोगों को ये लग सकता है कि वो थोड़ी लेफ्ट से बिलोंग करती है, कोई ये अलग-अलग धाराएं हैं, क्योंकि मैंने तो मुझे यहाँ पर आपको सब प्रकार की किताबें मिल जाएंगी और मैं हर एंगल से इंडियन हिस्ट्री को समझने की कोशिश करता हूँ, वर्ल्ड हिस्ट्री को समझने की कोशिश करता हूँ। तो उस लिहाज से मुझे अब्राहम एराले की किताबें बहुत अच्छी लगती हैं। और ये जैसा कि मैंने आपको बताया विलियम डेलरिम्पल की द एनार्की जो भी रिसेंटली आई है, और ईस्ट इंडिया कंपनी से रिलेटेड जो बातें हैं उसको समझने के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। और काफ़ी अलग बातें इसके अंदर मिल जाती हैं जो कि हम जो घिसी-पिटी जो हमारी गाइड्स आती हैं उसके अंदर नहीं मिल पाती। लेकिन विद्यार्थी मैं मानता हूँ ये नहीं पढ़ सकते, इसी के कारण मैं परीक्षावाणी जैसे किताबों का बताता हूँ आपके लिए बहुत अच्छी, क्योंकि एक विद्यार्थी के तौर पर वो आपकी बहुत मदद करती हैं। तो ये किताबें हो गई। अब इसके बाद में यहाँ पर कुछ किताबें हैं, देखिए विशेष रूप से जैसे गुप्त साम्राज्य पर यह किताब है डॉक्टर परमेश्वरी लाल गुप्त की, या नंद और मौर्य युगीन भारत के लिए नीलकंठ शास्त्री की। इनके आपने दक्षिण भारत का जो इतिहास है उस पर किताब देखी होगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट किताब मानी जाती है इनकी दक्षिण भारत के इतिहास पर। शायद मेरे पास यहाँ पर इंग्लिश में रखी होगी, हिंदी में मैंने अभी किसी को दे दी रिसेंटली पढ़ने के लिए, तो ये है किताब। फिर ये देखिए राहुल सांकृत्यायन की बहुत सारी किताबें आती हैं और इस पर एक अकबर पर उनकी किताब है, महात्मा बुद्ध पर उनकी बहुत सारी किताबें हैं और भी किताबें उनकी रखी हुई हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस वीडियो में मैं कवर कर रहा हूं जो कि हिस्ट्री से रिलेटेड किताब है, बाकी जो किताबें हैं उसके बारे में मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, आप इंटरेस्टेड हो तो वो वीडियो देख सकते हैं, इसका दूसरे पार्ट के रूप में वो आएगा। तो ये किताबें हैं यहाँ पर। फिर इसके बाद में देखिए हरबंस मुखिया की भारतीय मुगल, ये मुगलों पर एक किताब है हरबंस मुखिया की, और मध्यकालीन भारत के लिए एक बहुत अच्छे इतिहासकार माने जाते हैं। और ये नीचे वाली किताबें हैं, इनका मैं रिव्यू अभी आपको बता, इनके बारे में बता चुका हूँ। अभी कुछ और किताबों के बारे में आगे पढ़े हैं तो ये देखिए ऊपर तो दूसरी किताबें हैं, हिस्ट्री से इनका लेना देना नहीं है। फिर आगे दूसरी और किताबें हैं उनके बारे में हम और आपको जानकारी दे देता हूँ। उसके बाद देखिए इतिहास की और बहुत सारी किताबें हैं, देखिए ये इंग्लिश में आती है, कॉलिंस और लेपियर की 12 बजे रात के, ये भारत की आज़ादी से संबंधित किताब है, इंग्लिश में काफ़ी पॉपुलर है। हिंदी अनुवाद शायद इनका कई लोगों ने किया है। मेरे पास ये फ्रीडम एट मिडनाइट जो इंग्लिश में किताब आती है, मुनीष सक्सेना का किया हुआ अनुवाद मेरे पास यहाँ पर रखा हुआ है। इसके बाद बात करें तो टोनी जोसेफ की अर्ली इंडिया के बारे में है, आरंभिक भारतीयों के बारे में, अर्ली इंडियंस जो इंग्लिश में आती है उसी का ये हिंदी वर्जन है। और कुछ दिन पहले मैंने एक इसकी फ़ोटो भी डाली थी। फिर देखिए बहुत सारी विशेष प्रकार की किताबें भी, देखिए भारतीय विवाह संस्था का इतिहास, तो मैरिज जो हिस्ट्री से लेकर अब तक मैरिज किस प्रकार से क्या-क्या उसके तरीके रहे हैं, वो बहुत सारी बातें इसके अंदर दी गई हैं। ये देखिए उपिंदर सिंह की और लाहिरी की, नयनजोत लाहिरी जो शायद अशोका यूनिवर्सिटी में पढ़ाती थी, उनकी किताबें और भी आई हैं। एक महात्मा बुद्ध पर भी उनकी किताब है। जैसे कि आपने एक किताब यहाँ पर रखी होगी मेरे पास, थापर की, Ashoka and the decline of the Mauryan empire. बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, मैंने काफ़ी पहले इसको पढ़ लिया था, अभी शायद इसका हिंदी वर्जन भी उपलब्ध हो गया है, पहले नहीं था, लेकिन वो मेरे पास नहीं है। ये किताब है, बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। इसी पर अशोका पर इनकी नयनजोत लाहिरी की किताब आती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये एंशिएंट इंडिया, इन दोनों की ही लिखी हुई है, उपिंदर सिंह और नयनजोत लाहिरी की। फिर देखिए ये इस्लाम पर एक किताब है, शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ इस्लाम, ये देखिए कैरन आर्मस्ट्रॉन्ग की इंपॉर्टेंट बुक है काफ़ी, और इसका असर आप तब देखेंगे जब मैं इस्लाम की हिस्ट्री आपको पढ़ाऊंगा। ये थोड़ी सी अलग किताब है, वैसे है तो इतिहास से संबंधित है, लेकिन ये जो जैसे आप पढ़ते हैं, आ, मैंने आपको बताया था ना, मैं नाम भूल गया, जो इजराइल वाले लेखक युवाल नोवा हरारी की, जैसे सेपियंस का रिव्यू किया था, सेपियंस यहाँ पर नहीं रखी होगी क्योंकि मैंने किसी को पढ़ने के लिए दे दी थी वो। इसके अलावा उनकी एक और भी किताब आती है, वो होमोडेयस, ये देखिए, ये जो फ्यूचर से रिलेटेड हिस्ट्री बताते हैं कि आने वाले कल का इतिहास ये बताते हैं होमोडेयस। और आधुनिक इतिहासकारों में बात करें जो इस प्रकार के इतिहास की किताबें लिखते हैं, उनमें सबसे वर्ल्ड में मोस्ट पॉपुलर है और उनकी books जो भी आती है वो लाखों की संख्या में बिक जाती है आते ही। तो ये होमोडेयस है और जो सेपियंस है उसका मैं रिव्यू कर चुका हूं। तो उसी प्रकार की कुछ किताबें हैं, एक अलग आपका पर्सपेक्टिव, एक अलग दृष्टिकोण बनाने के लिए ये रुख्तर ब्रेकमान की किताब है, इंग्लिश में आती थी, मैंने इसका हिंदी अनुवाद खरीदा है। जहां तक संभव हो यदि दो किताबें इंग्लिश और हिंदी दोनों में अवेलेबल हो और उसका हिंदी अनुवाद यदि ठीक किया गया हो तो मैं हिंदी में पढ़ने की कोशिश करता हूं, क्योंकि मैं हिंदी मीडियम से रिलेटेड हूं। लेकिन जब मजबूरी हो जाती है कि नहीं है तो फिर मैं जोड़ तोड़ करके अंग्रेजी भी काम चला लेता हूं। हरबंस मुखिया की जैसे मैंने भारतीय मुगल आपको किताब बताई, इसी प्रकार से मध्यकालीन भारत नए आयाम, जो सामान्य तौर पर आप मिडियावल इंडिया की किताबें हैं उस तरह की ये कोई किताब नहीं है, लेकिन ये मुझे अच्छी लगती है। कई टॉपिक्स इसमें ऐसे मिल जाते हैं जो इंटरेस्टिंग लगते हैं। ये इतिहास की पुनर्व्याख्या, इसके बहुत सारे राइटर हैं और उनके एक एक जो आप कह सकते हैं एसेज हैं वो इसके अंदर दिए गए हैं। फिर देखिए ये आ, कुछ किताबें, ये शेखावाटी किसान आंदोलन और स्वतंत्रता सेनानी ताराचंद झारोड़ा, ये अभी देवेंद्र कुल्हार ने लिखी थी ये किताबें और उन्होंने ही दोनों किताबें मुझे भेजी थी। राजस्थान किससे संबंधित हैं किताबें। फिर इसके अलावा ये कुछ, ये हिस्ट्री से रिलेटेड तो आप नहीं मान सकते इनको मोस्टली, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि देखिए बुद्ध से रिलेटेड रांगे राघव की किताब है, और ये देखिए राहुल सांकृत्यायन की पांच बौद्ध दार्शनिक, इस प्रकार की किताबें हैं। महात्मा बुद्ध के बारे में ये वैशाली के नगर विधु आचार्य चतुरसेन वाली किताब है ये। अब इसके बाद में हिस्ट्री की देखिए और दिखाऊं आपको, वर्ल्ड हिस्ट्री में पॉल कैनेडी की किताब है ये, काफ़ी मोटी किताब है, पूरी तो मैंने भी कभी नहीं पढ़ी, लेकिन इसको मैंने खरीद काफ़ी पहले लिया था, the rise and fall of the great powers. तो दुनिया भर में जितने भी एम्पायर्स हुए हैं उनका किस प्रकार से पतन हुआ है उन सब के बारे में इस बुक के अंदर दिया गया है। फिर उसके बाद में देखिए बागी सुल्तान, आधुनिक जो नए इतिहासकार हैं उनमें यदि मैं बात करूं तो मुझे मनु एस पिल्लई बहुत बहुत अच्छे लगते हैं। और मनु एस पिल्लई की एक जैसे बागी सुल्तान अभी मैंने रिसेंटली पढ़ी है, खिलजी से शिवाजी तक का दक्कन, बहुत ज़्यादा रिसर्च के बाद ये किताबें लिखते हैं। और अभी इनकी एक रिसेंटली एक किताब आई है और इस किताब का मैं नाम रिकॉल नहीं कर पा रहा, बहुत अच्छी किताब होगी मुझे पहले से लग रहा है, क्योंकि इनकी किताबें वेल रिसर्च होती हैं, मतलब उस जिस टॉपिक पे बात करते हैं एक इनकी आइवरी थ्रोन आई थी। तो इस प्रकार की मैं अभी मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा जो प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ उसके चक्कर में, तो मैं ये चाहता हूँ कि मैं मनु एस पिल्लई की कम से कम जितनी भी तीन चार किताबें हैं वो सारी पढ़ूँ। रोमिला थापर की जैसे आप जानते हैं इतिहासकार और आदिकालीन भारत, ये कई किताबें तो ऐसे भी लगते हैं, मतलब जो इनके ऑपोजिट जो साइड होती है चीज़ों को देखने की, उसको काउंटर करने के लिए भी बहुत सारी किताबें रखी जाती हैं। लेकिन भारत के इतिहास में इतिहासकारों की बात करें तो विमेन जो हिस्टोरियंस हैं उनमें सबसे टॉप यदि नाम लिया जाएगा तो रोमिला थापर का लिया जाएगा। बहुत अच्छी किताबें लिखती हैं और बहुत अच्छा नॉलेज है भी उनको एंशिएंट इंडिया का। Which of us are Aryans, ये जो देखिए एक तो ये डिबेट रहती है कि आर्य भारत के ही थे या भारत के बाहर से आए थे, फिर ये हम में जो यहाँ के मूल निवासी उनमें से आर्यन कौन है, तो इस प्रकार की जो डिबेट है रोमिला थापर, माइकल विटजेल, जया मेनन, काई फ्रीज, राजीव खान, कई लोगों की मिलकर ये लिखी हुई है। फिर इसके बाद में देखिए देखिए the empire of the great Mughals English में किताब है और इसकी जो पेज क्वालिटी और इसमें जो पेंटिंग्स वगैरह दे रखी हैं, बहुत महंगी किताब भी है ये, क्योंकि इसका जो पेपर क्वालिटी वगैरह है वो एकदम जैसे आप पोस्टर देखते हैं वैसी है ये। तो ये किताब, इसका स्कीमेल या क्या उच्चारण कैसे करेंगे इस राइटर का, मुझे मतलब अजीब सा नाम है इनका। ये अशोक कुमार पांडे की किताब है, उसने गांधी को क्यों मारा, जैसे अभी मैंने उनकी सावरकर पर जो किताब दिखाई थी। हिंदुस्तान का स्वाधीनता आंदोलन और कम्युनिस्ट, अयोध्या सिंह की किताब है। भारत की आज़ादी के आंदोलन के दौरान कम्युनिस्टों का क्या योगदान रहा, कैसे वो आगे बढ़ रहे थे, उन सब बातों के बारे में काफ़ी विस्तार से चर्चा करते हैं अयोध्या सिंह। आप पढ़ सकते हैं यदि आपका इसमें इंटरेस्ट है। इन्हीं की एक और किताब है भारत का मुक्ति संग्राम, बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे अयोध्या सिंह की किताबें अच्छी लगती हैं। फिर देखिए सुवीरा जायसवाल की किताब है वर्ण जाति व्यवस्था, सुवीरा जायसवाल। तो मार्क्सवादी हिस्टोरियंस की जो ज़्यादातर किताबें हैं, ये मैं नाम भूलिए, ग्रंथ शिल्पी की ओर से जो हिंदी अनुवाद आते हैं वो ज़्यादातर मार्क्सवादी हिस्टोरियंस के आते हैं और उससे संबंधित कई किताबें मेरे पास हैं भी। ये वर्ण जाति व्यवस्था सुवीरा जायसवाल की किताब है, अकबर पर ये साजिद जमा की किताब है और अशोक कुमार पांडे की जैसे मैंने कई किताबें दिखाई है, मार्क्सवाद के मूलभूत सिद्धांत अशोक कुमार पांडे की किताब है। मार्क्सवाद पर पढ़ना भी मुझे काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि इस प्रकार की चीज़ें पढ़ना, मतलब राइट विंग, लेफ्ट विंग और जो सबअल्टर्न है, हर प्रकार के इतिहासकारों की किताबें पढ़ने के बाद में आप ये समझ जाते हैं, जो भी खेल खेलते हैं राइट विंगर्स लेफ्ट विंगर्स, मतलब एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप, इतिहास को तोड़ मरोड़ने की कोशिश, तो दोनों तरफ से जो गलत तथ्य पेश किए जाते हैं उसका आपको अंदाजा हो जाता है। तो कई बार ये जो फेसबुक वगैरह पर, व्हाट्सएप वगैरह पर लोग दोनों तरफ के लोग लड़ाई लड़ते हैं और वो कुछ और फैक्ट रखता है, वो कुछ और फैक्ट, तो मैं आजकल उसमें इंटरप्ट नहीं करता, मैं देखता हूँ और साफ तौर पर पता चल जाता है कि दोनों तरफ से चीज़ों को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है। ऐसे ही आ, कुछ और भी किताबें हैं वो ऊपर रखी हुई हैं, उनके शायद मैं नहीं दिखा पाऊंगा।
भारत में आप यदि सिक्कों के इतिहास की बात करें तो सबसे बेस्ट किताब गुणाकर मूल्य की बताई जाती है, काफ़ी बढ़िया किताब है। ये देखिए नवाब वाजिद अली शाह किससे संबंधित किताब है, अवध के आखिरी नवाब की रंगीन दास्तान परीखाना, वो काफ़ी पॉपुलर है, मतलब अलग प्रकार से भी आप मान सकते हैं। इस्लाम धर्म की रूपरेखा देखो, राहुल सांकृत्यायन की कई किताबें हैं मेरे पास यहाँ पर। और ये देखिए दास्तान मुगल महिलाओं की, दास्तान मुगल बादशाहों की, हेरम्ब चतुर्वेदी की ये दो किताबें हैं, छोटी छोटी किताबें हैं, ज़्यादा बड़ी नहीं है, इसकी मोटाई भी आप देख सकते हैं। और इसके अलावा गिरीश कर्नाड की तुगलक पर ये देखिए एक नाटक जैसा आप मान सकते हैं, गिरीश कर्नाड का तुगलक। तो ये इतिहास से संबंधित मोस्ट ऑफ the books जो मैंने आपको दिखाई। देखिए मैं जो पहले आपको उस तीन रैक में जो किताब दिखाई उनमें से ज़्यादातर किताबें मेरी आजकल पढ़ने की कोई इच्छा नहीं रहती, क्योंकि उस प्रकार के फैक्ट मैं बहुत बार पढ़ चुका हूँ। मेरी इच्छा रहती है इस प्रकार की किताबों को पढ़ने की, लेकिन चूंकि वीडियो वगैरह बनाने के चक्कर में मैं इन किताबों को पढ़ नहीं पाता हूँ, लेकिन मेरी इच्छा यही रहती है कि मैं ऐसी किताबें पढ़ूँ, अकबर पर किताबें पढ़ूँ, मैं किसी मतलब अकबर से रिलेटेड, मतलब ये नहीं कि अकबर पर ही पढ़ूँ, मतलब एक शासक से रिलेटेड जो चीज़ है वो मैं एक साथ पढ़ूँ, या आप मान सकते हैं कि किसी एक मुद्दे को लेकर, जैसे वर्ण व्यवस्था को लेकर या फिर जाति व्यवस्था को लेकर, वो उस प्रकार की किताबें मुझे बहुत अपील करती हैं और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है पढ़ने में। अब इसके बाद में यहाँ पर भी बहुत सारी किताबें रखी हुई हैं, जैसे पुरातत्व विमर्श जयनारायण पांडे की किताब बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है और काफ़ी विद्यार्थी इसको पढ़ते भी हैं। फिर उसके बाद में देखिए राजस्थान के इतिहास की बहुत सारी किताबें हैं और इनको मैं एक साथ ही निकाल लेता हूँ। राजस्थान के इतिहास की काफ़ी सारी books हैं मेरे पास, जैसे ये राजस्थान की सांस्कृतिक परंपरा डॉक्टर जयसिंह नीरज की, राजस्थान की संस्कृति के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं के विद्यार्थी भी इस प्रकार की किताबों को पढ़ते हैं। फिर ये देखिए राजस्थान का इतिहास शर्मा और पावा, बहुत सारे स्टूडेंट इसको और जयसिंह नीरज को साथ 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 पढ़ते हैं क्योंकि इसमें आपको इतिहास मिलता है, उसमें आपको संस्कृति मिलती है। फिर ये देखिए अवनी पब्लिकेशन की ओर से आती है किताब राजस्थान का कला और संस्कृति, ये किताब शॉर्ट में काफ़ी स्टूडेंट इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। राज पनोरमा एच डी सिंह और चित्रा राव काफ़ी बड़ी किताब है और इन्होंने राजस्थान के इतिहास और संस्कृति सबको समेटने की कोशिश की। एक गाइड है लेकिन मतलब सब कुछ कवर कर लेने के कारण ये इंपॉर्टेंट मानी जाती है। इसके अलावा देखिए हुकुमचंद जैन और नारायण लाल माली, इसमें इतिहास और संस्कृति दोनों पढ़ने के लिए और प्रमाणिक किताब मानी जाती है। मतलब परीक्षा में कभी भी गाइड से सवाल, वैसे तो देखिए एक अलग खेल होता है कि कई बार एक गाइड से बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं, वो तो उनकी कोई आपस में सेटिंग होती है, अलग बात है। लेकिन वैसे आप बात करें तो इन्हीं को प्रमाणिक किताब माना जाता है, जैसे राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की ओर से आती है डॉक्टर हुकुमचंद जैन और नारायण लाल माली की। और ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय में देखिए रामप्रसाद व्यास का पार्ट वन और पार्ट टू, पार्ट टू तो खासतौर से बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये books तभी पढ़ी जा सकती है रामप्रसाद व्यास वाली जब आप बीए वगैरह में ही पढ़ रहे हो, भविष्य में आप राजस्थान के कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो तो पहले से आप डिटेल में पढ़ सकते हैं, अचानक से आप इस प्रकार की किताबों को नहीं पढ़ सकते। फिर उसके बाद बात करें तो देखिए दक्षिण भारत के इतिहास की मैंने आपको बताया कि के ए नीलकंठ शास्त्री वाली जो किताब है वो हिंदी में मैंने किसी को दे दी, ये इंग्लिश में है हिस्ट्री ऑफ साउथ इंडिया, या फिर साउथ इंडिया पर एक जो दूसरी इंपॉर्टेंट किताब आती है डॉक्टर विशुद्धानंद पाठक की, मानव संसाधन विकास मंत्रालय की ओर से ये है।
और दोनों ही बहुत अच्छी किताबें हैं। अब इसके बाद में कुछ और किताबें मैं आपको दिखाऊं, बहुत किताबें होंगी मेरे हिसाब से सौ से तो काफ़ी ऊपर चली गई होगी संख्या। डॉक्टर हुक्मचंद जैन और एस सी विजय की भारतीय इतिहास एवं संस्कृति का एनसाइक्लोपीडिया, मतलब अलग अलग प्रकार की वर्डिंग को, हर चीज़ को इसमें दर्शा रखा है और उसमें ये इसका आप रिव्यू देख सकते हैं जो मैंने किया था, किया हुआ इसका रिव्यू। ये शायद रिव्यू मैंने नहीं किया है। शिव कुमार गुप्त की भारतीय संस्कृति के मूल आधार, तो ये किताबें प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए विद्यार्थी मुझे नहीं लगता कि पढ़ पाएंगे, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी, मानव संसाधन विकास मंत्रालय वाली ये किताबें हैं। फिर ये जो सारी किताबें हैं लास्ट में, ये बच गई हैं हिस्टोरियोग्राफी से संबंधित, बाहर इतिहास दर्शन और इतिहास लेखन से संबंधित किताबें, जैसे ई एच के आर कार की किताब व्हाट इज़ हिस्ट्री, इतिहास क्या है, या फिर ये जो दूसरी किताब है इतिहास दर्शन बाई डॉक्टर झारखंड चौबे, या ई श्रीधरन की ये दोनों किताबें, एक हिंदी में और एक इंग्लिश में, जो सबसे ज़्यादा इसमें बिकती भी है और क्योंकि सबसे ज़्यादा बातें डिटेल इसके अंदर भी दी गई है, ये टेक्स्ट बुक ऑफ हिस्टोरियोग्राफी। ये देखिए गाइड है इतिहास का दर्शन और इतिहास लेखन, जो अभी राजस्थान में असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम हुआ था उससे रिलेटेड निकाली गई थी, काफ़ी अच्छी गाइड है ये। डॉक्टर के एल खुराना और आर के बंसल की इतिहास लेखन धारणाएं और पद्धति, ये किताब है। इतिहास दर्शन पर डॉक्टर परमानंद सिंह की किताब है, और इनके तो मैं शायद खुराना वाली को छोड़कर मैंने शायद सबके रिव्यू किए हुए हैं और वो आप रिव्यू देख सकते हैं। एमसीक्यू पर भी इनकी एक किताब निकाली थी डॉक्टर संजय कुमार ने, राजस्थान का जो अभी असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एग्जाम हुआ था उसके लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए एक ही किताब है मार्केट में, इस तरह की कोई दूसरी किताब आती भी नहीं है। अब कुछ और किताबें रह गई, देखिए ये कोई गाइड वगैरह सीधी है, कोई फर्स्ट ग्रेड की निकालती, ये तो मैं नहीं दिखाऊंगा अलग से, लेकिन कुछ और किताबें हैं जो यहाँ पर मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको। ये मैं एक बार यहाँ पर रख देता हूँ। बहुत सारी किताबें यहाँ पर मेरे सामने हो गई हैं और जगह भी नहीं बची है, लेकिन अब ज़्यादा किताबें हैं नहीं। कुछ इंपॉर्टेंट दिखा देता हूँ मैं। देखिए जैसे हिस्ट्री ऑप्शनल के ओल्ड पेपर्स के लिए अभी शायद इसका नया एडिशन भी आ गया होगा, राशिद यासीन की किताबें इंग्लिश मीडियम में आती हैं, लेकिन हिस्ट्री ऑप्शनल से रिलेटेड यदि आप आंसर राइटिंग देखना चाहें तो इसमें आप देख सकते हैं, मतलब प्रश्नों को कैसे समझें उसके लिए एक ठीक ठाक इसमें मैटर दिया गया है। इंडियन हिस्ट्री एम अब्दुल करीम की इजी किताब है, काफ़ी अच्छी किताब है, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। और इंडियन हिस्ट्री के तीनों जो पोर्शन है उसको ये कवर करती है। ये जो दृष्टि की तरफ से तो बहुत सारी सीरीज आती हैं, ये प्रीलिम्स की प्रैक्टिस सीरीज जो उनकी आती है, ये भारतीय इतिहास और कला संस्कृति के लिए एक प्रैक्टिस सीरीज है दृष्टि की ओर से। अब मैं ज़्यादा नहीं दिखाऊंगा, वैसे ही मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर पीजीटी वगैरह के लिए काफ़ी सारे कोई पेपर वगैरह के लिए लिखी गई है। या देखिए राशिद यशीन की देखिए एक मैप की भी यार किताब आती है, मैंने आपको अभी राशिद यशीन की दिखाई थी ना हिस्ट्री ऑप्शनल वाली किताब, तो उनकी मैप एंट्रीज के लिए भी आती है, काफ़ी अच्छी बुक आती है। या फिर सामान्य तौर पर एक और किताब आती है हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए स्पेक्ट्रम की ओर से। या फिर आप बेसिक यदि मैप बुक की बात करें हिस्ट्री से रिलेटेड, तो वो ऐतिहासिक मानचित्रावली नाम से महेश कुमार बर्नवाल की किताब आती है, लेकिन यूपीएससी के लिहाज से उतनी इंपॉर्टेंट मैं इसको नहीं मानूंगा। फिर इसके अलावा यहाँ पर हम बात कर सकते हैं राजस्थान के इतिहास की एक और किताब यहाँ पर रह गई थी, मैं अभी इसको ऊपर रख देता हूँ। पवन भंवरिया ने लिखी थी ये किताब। अभी उनकी एक सेकंड ग्रेड की भी किताब आई है जो कि अभी तक मैंने पढ़ी नहीं है, उसको मैंने मंगवा लिया है। इसके अलावा देखिए जो आप बात करें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए, जो ओल्ड पेपर्स के सॉल्यूशन के लिए, जैसे ये एक सुगम की ओर से आती है 7300 से ज़्यादा प्रश्नों वाली, या एक जो यूथ कंपटीशन टाइम वाला जो सबसे ज़्यादा आजकल बिकता है, या फिर ये जो नेट जे के लिए अरिहंत की किताब यहाँ पर रखी हुई है, दृष्टि भारतीय इतिहास एक किताब रखी हुई है एन सी थ्रू ये किताब है। फिर या फिर महेश कुमार बर्नवाल का एन का सार आता है, या ये जो ज्ञान इतिहास वाली आती है। मैंने इनका चार का कंपैरिजन किया था, एक शायद उसमें ज्ञान इतिहास थी, एक महेश कुमार बर्नवाल की थी, और एक कौन सी आती है आर्य के साथ, मैंने आपको एक बार बता दूं, मैं नाम भूल गया उसका, आ जाएगी शायद यहीं पर कहीं सामने। फिर देखिए ये जो दो किताबें सामान्य तौर पर विद्यार्थी एक कंप्लीट सॉल्यूशन के लिए पढ़ते हैं, एक तो आर्य कंपटीशन टाइम और एक नीरज पांडे वाली किताब। तो नीरज पांडे वाली किताब कोई विद्यार्थी लेना चाहे तो मैं बताना चाहूँगा कि थोड़ा वेट कीजिए, उसका नया एडिशन जल्द ही आने वाला है। और आर्य कंपटीशन टाइम तो सबसे ज़्यादा इस पोर्शन में अभी तक बिकी रही थी। फिर देखिए दृष्टि की तो बहुत है, कला और संस्कृति की, भारतीय इतिहास और राष्ट्रीय आंदोलन पर है, और नेट जे के लिए दृष्टि की पड़ी है। फिर फर्स्ट ग्रेड के इतिहास वाले के लिए सेकंड पार्ट के लिए भी किताब रखी है, घटना चक्र पूर्वावलोकन रखा है, और ये बहुत सारी किताबें हैं। लेकिन ये मैं कहूँगा कि सिर्फ ऐसी गाइड है, किसी में क्वेश्चन दिए गए हैं, किसी में कुछ दिए गए हैं, तो ये मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कोई दिखाने की आवश्यकता है। तो इतिहास से संबंधित शायद लगभग इतनी ही किताबें हैं मेरे पास। और मैं, बहुत सारे विद्यार्थी कहते हैं कि आपके पीछे इतनी किताबें रखी रहती हैं, कौन सी किताबें हैं जरा हमें दिखाइए। तो ये पहला वीडियो मैंने बताया कि इतिहास से संबंधित मेरे पास कौन सी किताबें हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा है आप कमेंट में जरूर बताइए, लाइक जरूर कीजिए, आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।